EDTA tube के वाइल में EDTA नामक रिएजेंट प्रेजेंट होता है। ये जो पानी की बूंदों की तरह दिख रहे बूंदे, उसमें रिएजेंट प्रेजेंट है। ये जो पानी की बूंदों की तरह दिख रहा है वह ब्लड को क्लॉट नहीं होने देता है। हमने जब भी ब्लड लिया है तो ब्लड हमने जो ब्लैक कलर का मार्क किया है वहाँ तक ब्लड लेना है और वह 15 से 20 या 30 सेकंड तक वह अच्छे से मिक्स करना है। हम अच्छी तरह से मिक्स नहीं करेंगे तो ब्लड यह हमारा क्लॉट होगा और टेस्ट यह एक्यूरेट नहीं आएगी। यहाँ पर दिख रहा होगा, यहाँ पर हमने सैंपल लिया है। ये जो ब्लैक कलर का मार्क है वहाँ तक ब्लड लेना है और वह अच्छी तरह से मिक्स करना है। मिक्स होने के बाद में हम कितने भी तक टेस्ट कर सकते हैं। हमने ब्लड कम लिया तो ESR या हमें जब ज़्यादा टेस्ट लगानी हो तो ब्लड हमें कम होता है लगता है, इसलिए ब्लड हमेशा इस ब्लैक लाइन के तक सैंपल लेना है। इसका मटेरियल प्लास्टिक का होता है और उसकी कैप जो है वह हमेशा पर्पल कलर की होती है या ब्लू कलर की होती है। यह हमें EDTA tube दिख रही है, टू एम एल की है। EDTA की वजह से यह ब्लड को क्लॉट नहीं होने देता है। तो अब हम देखेंगे EDTA tube में हम कौन-कौन से टेस्ट करते हैं। EDTA tube में हम HB, patient का HB कितना है यह EDTA tube में हमें पता चलता है। उसके बाद पूरा CBC जो होता है कंप्लीट हीमोग्राम वह दिखता है। CBC में हमें WBC, RBC, platelet count, MCV, MCH, MCHC, PCV, RDW, RBC यह समझ में आता है। और ESR test करना हो तो फर्स्टली हमें CBC test run कर लेना है, उसके बाद हम ESR या फिर HbA1c test करना है। और पेशेंट का HB कम हो या पेशेंट को ब्लड ग्रुप पता नहीं है तो ब्लड ग्रुप टेस्ट भी हम EDTA tube से करते हैं। Retic count, MP smear, S count, AC, MNO test, यह सभी टेस्ट हम EDTA tube में करते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा EDTA tube हम कौन-कौन से ट्यूब में कौन-कौन से टेस्ट करते हैं।